बड़ी खबर देश के सर्वोच नागरिक सम्मान को लिकर है दरसल भारत के पूर्व उपप्रधान मंत्री और भारतिया जनतापाटी के कद्दावर नेता लालकृष्ण आडवानी को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा केंद्र की मोधी सरकार ने लालकृष्ण आडवानी को भारत रत्न देनी का एलान किया है पियम मोधी ने कहा कि LK आडवानी हमारे समय के सबसे सम्मानित राजनेताओं में से एक है और भारत के विकास में उनका महत्वपून योगदान है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने खुद सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्सपर इसके जानकारी थी बीजेपी के भीश्म पितामा कहे जाने वाले अडवानी इस साल ये सम्मान पाने वाले दूसरे व्यक्ति हैं उनसे पहले बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री करपूरी ठाकुर को 26 जनवरी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था बता दें कि भारत रत्न राजनीती, कला, साहित्य, विज्ञान के शेत्र में किसी विचारक, वैज्ञानिक उध्योगपति, लेखक और समाज सेवी को दिया जाता है ये सम्मान देश का सर्वोच नाकरिक सम्मान है जो किसी शेत्र में असाधारन और सर्वोच सेवा को माननेता देने के लिए दिया जाता है भारत रत्न पाने वालों को भारत सरकार की और से एक प्रिमाण पत्र और एक मैडल दिया जाता है इसके साथ ही किसी भी प्रकार की कोई धनराशी प्रदान नहीं की जाती हलाकि सम्मान के साथ कई प्रकार की अन्य सुविधाएं जरूर प्रदान की जाती है लालकृष्ण आडवानी को भारत रतन मिलने के बाद उन्हीं सरकारी महकमे की और से कई सुविधाएं मोहिया कराई जाएंगी भारत रतन पाने वालों को रेलवे की और से मुफ्त यात्रा की सुविधा मिलती है इसके अलावा उन्हें एहम सरकारी कारिक्रमों में शामिल होने के लिए न्योता दिया जाता है लाल कृष्ण आडवानी को सरकार वारंट आफ प्रेजिडेंट में भी जगह देती है भारत रतन मिलने के बाद उन्हें प्रोटोकॉल में राश्रपती, उपर राश्रपती, प्रधान मंतरी, राज्यपाल, पूर्व राश्रपती, उपर प्रधान मंतरी, मुख्य न्यायाधीश, लोगसभा अध्याक्ष, क्याबिनेट मंतरी, मुख्य मंतरी, पूर्व प्रधा और सत्र में भाग ले सकते हैं। उन्हें कैबिनेट मंत्री के बराबर वी आईपी का दर्जा मिलता है। ये हस्तियां अगर किसी राज्य में घूमने जाती हैं तो उन्हें राज्य की अतीथी का दर्जा दिया जाता है। सबसे पहला सम्मान स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राज गुपालाचारी, पूर्व राश्टपती डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और वैज्यानिक डॉक्टर चंदरशेखर वैंकेट रमन को 1904 में दिया गया था।